Guys welcome to my channel. मैं उज्जवल आप लोगों के बीच आज एक नए इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग के साथ आया हूँ। आज का ब्लॉग काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहेगा क्योंकि काफ़ी लोगों ने मुझसे कमेंट करा है कि पंच का रिव्यू बताओ कि हिल एरियाज़ में कैसा है, माइलेज क्या है, कैसा लैग तो नहीं करती है, फर्स्ट सेकंड गियर में क्या इसका परफॉर्मेंस है। तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग बात करेंगे। एक्चुअली ये जो वेरिएंट है आपको बताया ही, मेरा रिव्यू देखा ही होगा आप लोग, अगर नहीं देखे हैं तो एडवेंचर रिदम पैक है जो कि ये कैमो एडिशन है, कैमो में जो लॉन्च की थी रिसेंटली, तो ये एडिशन है और इस पर हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। एक्चुअली ऑलमोस्ट 6 मंथ होने जा रहे हैं इसका, तो इस पर हम डिस्कस करेंगे कि क्या इसका माइलेज है, कहाँ ये लैग करती है, कैसा एक्सेलरेशन है, क्या इसका फीचर्स है, क्या मुझे अच्छा लगता है, तो कम्प्लीटली डिस्कशन करते हैं। तो चलते हैं ड्राइव करते करते और आपको कुछ बताएंगे। किलोमीटर की बात किया जाए तो ओवरऑल कितना किलोमीटर चला है आप पहले वहाँ पे देख लें, तो 1668 किलोमीटर, 1668 किलोमीटर टोटल ये चला है एक्चुअली। और मोस्टली जो चला है ये हाईवेज़ पे ही चला है, 80 to 90% आप <clears throat> ये चला हुआ है, हाईवे में ही चला हुआ है। और अराउंड 400 किलोमीटर कवर किया है वन टाइम में। तो ज़्यादा एक्चुअली ये चला नहीं है क्योंकि ज़्यादा ये पर्पस थोड़ा बाइक हो रहा है, मतलब कभी कभी चलता है। तो जितना भी चला है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको इसका रिव्यू दूंगा कि मतलब कहाँ पे ये लैग करती है, क्या है। चलिए तो इस ब्लॉग को हम फाइनली शुरू करते हैं गाइज। सो गाइज, तो इसके बारे में हम अब डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज हम माइलेज के बारे में करते हैं और इसका माइलेज हम बेसिक सा आगे और डील करेंगे। तो माइलेज अगर देखा जाए तो 13 to 14 दे देता है सिटी में आपको। अगर आप हाईवेज़ की बात किया जाए तो गाइज़ अभी रिसेंटली मैं 400 किलोमीटर ट्रैवल किया था, जो कि पटना से मोतिहारी गया था अप डाउन, और कुछ सिटी में भी गाड़ी को चलाया। तो मैं एक चीज़ फाइंड किया गाइज़, क्योंकि जब मैं 3000 RPM पर गाड़ी चलाता था गाइज़, तो वहाँ पे क्या होता था कि आपको 125 120 के स्पीड में तो माइलेज बहुत ही कम देता था गाइज़, बहुत ही कम देता था। तो एक बार और हम फाइंड किए कि ऐसा कोशिश करते हैं कि 2000 RPM पर सुनते हैं कि मतलब ज़्यादा मैक्स स्पीड आप फाइंड कर सकते हो। तो मैं आपको दिखा दूंगा, एक स्लाइड लगा दूंगा, आप देख लीजिएगा। 20 क्रॉस कर गया था, ऑलमोस्ट 21 तक आपको मैंने माइलेज फाइंड किया, अप्रॉक्स 80 किलोमीटर 80 kmpl के स्पीड पे, 80 किलोमीटर स्पीड पे फाइंड किया। तो माइलेज के लिए आपको निराश नहीं करेगी। अदरवाइज़ अगर आप अच्छा से RPM पर चलाते हैं, 2000 RPM पर चलाते हैं, तो 70 80 80 85 पे अच्छा खासा आप 20 तक माइलेज निकाल लोगे। अब चलते हैं आगे। <clears throat> तो गाइस आगे की अगर बात किया जाए तो एक्चुअली ये मेरा जो वेरिएंट है एडवेंचर रिदम पैक है, तो मुझे ये सबसे वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लगा और मेरे पास ऑप्शन भी काफ़ी था। एक्चुअली ये मेरा फर्स्ट गाड़ी है, सो हमको थोड़ा हाइट वाला मतलब SUV type सा गाड़ी चाहिए था। एक्चुअली ये फुल SUV नहीं है, कॉम्पैक्ट SUV, mini SUV में मान सकते हैं इसको। तो गाइस अब हम इसके बारे में अगर कुछ आपको बताएं, जैसे लैग करने की बात है तो हाँ आपको लैग करेगा। जब आप ओवरटेक करने की कोशिश करोगे आप, तो एट रैंडम आपका एक्सेलरेशन मतलब क्या पिकअप नहीं उठा पाएगी। ये चीज़ मुझे फील हुआ है और टियागो में भी ये चीज़ है। लेकिन टाटा के मतलब दो गाड़ी को मैं चलाया हूँ तो ये दोनों में ऐसा, फिर मैंने हुंडई का भी चलाया तो हुंडई में ऐसा कुछ नहीं है। तो इसका अगर बात किया जाए तो आपको शुरू में इनिशियल पिकअप इसका लो है। और हिली एरियाज की जहाँ तक बात है तो निराश नहीं करेगा, ऐसा नहीं है कि आपको ये बोर कर दे, ड्राइविंग बोर कर दे, उतना भी ख़राब नहीं है। और कुछ बात किया जाए तो इस वेरिएंट में 8.5-9 लाख के अगर रेंज तक में अगर देखा जाए अपने स्टेट वाइज एक शोरूम तो इसका बढ़ गया है, क्योंकि फेज़ 2 इंजन अब आ गया, नॉइजलेस इंजन थोड़ा और कम हो गया है। मेरा फेज़ 1 है। तो आपको डिस्प्ले मिल जाती है, रियर कैमरा मिल जाता है और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल मिल जाते हैं। बाकी मेरा उतना रनिंग नहीं है, हाईवे पे उतना रनिंग नहीं है, इसलिए मैं क्रूज़ को ये नहीं किया, कंसिडर नहीं किया कि ये भी यही वेरिएंट मुझे सही लगा। AC वगैरह हर एक चीज़ है ही। और अगर गाइस बात किया जाए इसका इंजन नॉइस का, तो इंजन नॉइस उतना नहीं है, आपको अंदर उतना ये फील नहीं होगा, गियर का वाइब्रेशन फील नहीं होगा। एक मेजर जो प्रॉब्लम है, एक मेजर प्रॉब्लम जो है लाइट का इशू अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि सभी पंच वाले को है कि उसका हेडलैम्प को अपडेट करना चाहिए। ऐसा लगेगा नाइट में आप अगर ड्राइव करते हो तो आपको लाइट की रोशनी, फोकसिंग की कमी लगेगी, क्योंकि मतलब मैंने फेस किया है। और आप लोग कमेंट करो कि ऐसा कुछ है कि नहीं अगर किसी के पास पंच है तो। टॉप एंड मॉडल का भी क्रिएटिव का अगर बात करें तो उसमें डबल लाइट है, उसमें प्रोजेक्टर के साथ हाइलोजन भी आता है, तो उसका भी वही सीन है। तो ये तो आप आफ्टर मार्केट लगा सकते हो। बाकी और चीज़ को देखा जाए तो ये मुझे निराश नहीं की कि इतना अच्छा खासा ये माइलेज दे रही है। लुक वाइज थोड़ा पीछे से आपको थोड़ा अलग लगेगा, लेकिन मुझे सही लगता है। थोड़ा सा और मतलब अपडेट कर सकता था पीछे के लुक को। और अगर फ्रंट का देखा जाए तो फ्रंट तो मिनी हैरियर की तरह लगता है, फ्रंट का ठीक ठाक लुक दिया है। और अगर बात किया जाए इंटीरियर का तो इंटीरियर भी काफ़ी सही है गाइस। और हम आपको 3000 RPM पर अगर गाड़ी आप चलाते हो तो ही आपको ये थोड़ा माइलेज कम मिलता है, अदरवाइज अगर 2000 पे आप चलाते हैं तो माइलेज बहुत ही सही मिलता है गाइस, बहुत ही सही मिलता है। और क्या ही चाहिए इस सेगमेंट में, आपको क्या ही चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि ग्लोबल इनकैप में 5 स्टार की इसकी रेटिंग है, 5 में 5 रेटिंग लाई है सेफ्टी में। तो इससे बड़ी चीज़ क्या है, अगर सेफ्टी को आप कंसीडर करते हो तो सेफ्टी के हिसाब से भी काफ़ी अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी भी अच्छा है। अगर इसका कोई भी आप दरवाजे खोलते हो, गेट खोलते हो तो आपको फील होगा कि हाँ एक्चुअली ये बहुत ही अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है, क्योंकि बहुत हेवी दरवाज़ा है और 90 डिग्री पे ओपन होता है। तो हर एक चीज़ में ये है, एक दो चीज़ इसका है जो लाइटिंग मुझे अच्छी नहीं लगी। उसके बाद से हाँ, एक्सेलरेशन जो इनिशियल इंस्टेंट पिकअप नहीं दे पाता है, ये चीज़ तो एकदम करेक्ट है, ये चीज़ आप जान लें। बाकी और सब चीज़ मेरा अगर देखा जाए, मेरा रिव्यू, मैं खुद ऑनर हुई है, मेरा फर्स्ट गाड़ी है, तो मेरे हिसाब से मुझे बहुत सही लगा। इसके पहले मैं उतना गाड़ी भी नहीं चलाया था, लेकिन अब बहुत चला लिया हूँ और बहुत फाइंड किया हूँ। तो इस पैसा के हिसाब से, इस बजट के हिसाब से ये गाड़ी मुझे बहुत अच्छा लगी। और अभी के डेट में अगर आप ले तो पंच आपको phase 2 engine के साथ आ गया, बाकी कोई कंपनी अभी phase 2 engine के साथ नहीं है। तो उसमें आपको कुछ थोड़ा सा एक शोरूम में 10,000 का, पैन इंडिया एक शोरूम में 10,000 का इंक्रीमेंट हुआ है, अदर ज़्यादा कुछ नहीं। तो आप अगर 8, 8.5, 9 लाख के अगर सेगमेंट में जाना चाहते हो, अंडर 10 लाख जाना चाहते हो, तो इस गाड़ी को उठा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। वो थोड़ा माइनर प्रॉब्लम लाइटिंग का आप आफ्टर मार्केट करा सकते हैं। और पिकअप एक बार अभी मतलब पिकअप का उतना भगाना नहीं है आपको, भगाना नहीं है, थोड़ा एकदम इकोनॉमिकल स्पीड पे आपको चलना है तो आपके लिए बहुत ही बेहतर है। हाँ, आपको बहुत ज़्यादा स्पोर्टी टाइप का फील है, आप 110, 25, 30, 40 ये चल, तो उसके लिए आपको थोड़ा ओवरटेक करने में थोड़ा दिक्कत होगा। तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट करा था कि हिली एरियाज का क्या है, तो यही इसका रिव्यू था गाइस। और आप देख सकते हैं स्मूथनेस भी काफ़ी है, चलाने में काफ़ी मतलब मज़ा आता है। और ये खासकर ये पिलर जो है, इंक्लाइनेशन इसका काफ़ी अच्छा है हिली एरियाज़ के लिए, जो भी बंदे हैं उनके लिए बता रहे हैं, क्योंकि नेक्सॉन में थोड़ा आपको प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि नेक्सॉन मैंने चलाया हिली एरियाज़ में कि बार बार आपको गर्दन को आगे करके मतलब दिखना पड़ेगा, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, पूरा एरिया ऑलमोस्ट पूरा एकदम क्लियर है, विजिबिलिटी एकदम एकदम बहुत सही है विजिबिलिटी इसकी, और इसका इंक्लाइनेशन काफ़ी सही दिया हुआ है। तो जो था फैक्ट था, और कुछ मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगा कि निराश कर दिया। एक्चुअली मेरा फर्स्ट सर्विस ही हुआ है। और इसमें क्या होता है, बहुत सारे लोगों का भी मैंने रिव्यू सुना है कि मतलब शुरू शुरू में गाड़ी थोड़ा 10 से बिलो भी दे देती है सिटी में, तो जैसे जैसे आपका ये सर्विस होते जाएगा, फीचर्स आपका मतलब सॉरी माइलेज आपका इम्प्रूव होते जाएगा। तो अभी सेकंड सर्विस हम कुछ दिन के बाद कराएंगे, उसके बाद अगर क्या मतलब सिटी में इम्प्रूव होता है तो हम इसको बताते हैं। तो फाइनली गाइज अब हम इस ब्लॉग को एंड करते हैं। <clears throat> अगर कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन लेना हो तो मेरे इंस्टाग्राम उज्ज्वल 1235 पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट DM कर सकते हैं। तब तक के लिए इस ब्लॉग को एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत गाइस।